तो फाइब बेस्ट लैप्टाप फो वीडियो एक्टिंग तो यार आज मैं आपको टॉफाइब लैप्टाप बताऊंगा फो वीडियो एक्टिंग के लिए जादा ही बताऊंगा तो वीडियो के साथ बने रहे हैं प्लस में आपको कहना चाहता हूँ अगर आपका के 1,10,000 हो जाता है इस price range की बात कर लेते हैं तो यार अगर आपका वज़े 90,000 चलेके 1,10,000 price range में यार मैंने रखे हैं दो लैप्टप यह दोनों लैप्टप आपको बहुत पसंद आने वाले हैं एंड इसके specification भी बहुत अपर देखने को मिल जाते हैं है तो यार अगर आपने गेमिंग भी करने हैं लांस्टिंग भी करने है वीडियाइटिंग भी करने है फोटो एटिंग पर नहीं है ऐज ड्वैल्पर यूज़ करना चाहते हो अगर आप स्टूट अपने आफिस वर्थ के लिए भी को यूज करना है आप कर सकते हो मतलब कोई भी हैवी सुफ़्ट यूज करना चाहते हो आप इन दोनों लैप्टोप में कर सकते हैं अभी स्टार्ट करते है सबसे पहले बात करते हैं नंबर टू की नबर टूपर यार मैंने रख्था असूस रॉक्स ट्रिक्स को और इस लै किया जाने वाला यह laptop है because इसका stylish design मिल जाता है dual fan मिल जाता है anti-dust cooling मिल जाती because plus sorry इसकी back side में आपको LED lighting देखनी को मिल जाती जो कि आप कस्टमाइज कर सकते हैं इसकी display quality बहुत तगड़ी जो की 120 refreshed के साथ देखने को मिलती है तो यहाँ दोनों की specification बहुत तगड़ी होने वाले अब भी बात करते है थोड़ी सी deeply तो यह असूस रॉक सट्रिक्स की बात करूं सबसे पहले display की बात करूं के 15.6 इंच फ्लस दीप्लस display मिल जाती जो की IPS level display जो की आपको 144 refresh rate के साथ देखने को मिलती है पर processor की बातों को i7 देखने को मिलेगा storage की बातों को 16 GB RAM देखने को मिल फार तो उनके बदर में असूस रॉक सट्रिक्स देखने को मिल जाएगी यहार में स्ट्रिकेशन में आपको बता दिया असूस रॉक सट्रिक्स की तो अगर आप एज आप वीडियो एट्टिंग के लिए लीना जा तो आपके लिए perfect deal हो सकती है अब यह आगे बात करते हैं असूस रॉक सट्रिक्स गी तो यहार डिस्प्ले की बात करों को 14 इंच फुल एच्टी प्लस दिस्प्ले मिल जादी जो कि आई-पैस एंटी के लिए डिस्प्ले अपर सार सार की बात करूं आपको AMD राजन 5 देखने को मिलेगा 4600 असके सा स्टोरेज की बात करूं आपको 8 GB RAM मिल जाते एक्सपेंडेबल आप कर सकते हो प्लस आपको 1 TV SSD देखते हो को बिल जाती ग्राफिक आट की बात करों आपको विंटो टैं मिल जाते है बैंटरी लाफ की बात करों आपको 90,000 के बज़ेट में मतलो 90,000 से स्टार्ट हो जाती है इसका बज़ेट तो यार आपको दोनों ही Laptops के बता दिया है अभी बात करते हैं इन दोनों में इसे कौन सा लेना जाईए तो यार अगर आपका बज़ेट प्राउबलम है तो मैं आपको कहना जाता हूँ अगर आपके लिए पॉफेक्ट डील हो सकता है अगर आपका बज़ेट वान लाग त्यान थाउज की बात कर लेते तो इस प्राइज रेंज में और आने अगर को pro काम करना आजा professional काम करना आजा creator काम करना आजा developer काम करना वीडियो एटिंग करना आपके लिए मैं बताने वाला हूं तो start करते है नंबो थरी की बात करते हैं मैंने रखा इस तरपेरिटर को अगर इस laptop की बात करोँ अगर अगर आपने गेमिंग करने है वीड़्यी की ब्लस अगर अपने फोटो ऑटिंग करना है क्यों हागी technos को यूज करना है आपके लिए पोफैट ड Comics aha पर चाहते है नंबो वान की बात करूँ नंबो वान की बात करूँ नम्बो वान की बात करूँ नबो वान पर यार मैंने डख है HP Spectre X360 की अगर इस laptop की बात करूँ अगर आप एस अ प्रो काम करना जाते हो आज प्रोफेशनल काम करना चाहते हो आज तक का यह लैक। भी आपके लिए परफेक्ट डील हो जगता है प्लस इंट्रनेशनल को इस लैप्टोप को बहुत पसंद करते हैं आपको भी बहुत पसंद आने वाला है जो कि आपके लिए ब्यास तदील हो जाएगी अभी बात करते हैं तीनों के में स्पैसिफिकेशन की मैं आपको डीपली बता देता हूं तो यह इस सर पर डेटर की बात करू को मिल जाती प्लस 256GB SSD देखने को मिल जागी ग्राफिक कार की बात करूं आपको नवीड यह जीफू आर्ट एक्स तू रो शिक्स जिरो शिक्स जीबी ग्राफिक कार मिल जागा बहुत अत्गड़ा है वह अगर आपने हाई साइटिंग पर गीमिंग करने हैं आप इसली न पर जा सकते हैं तो अगर आपके इतना बले आप चल जाना आगे बात करते हैं सुस्त फिफ्टींग की तो डिस्प्ले की बात करूं आपको 15.16 फ्लेस दिस्प्ले मिल जादी जो की 144 रिफ्रेश्चेट के साथ आती जो की आई-पैस लावल पैनल डिस्प्ले है प्रोसासर क के सास्ट्रिज की बात करूं आपको 16 GB RAM मिल जाती है, अपको बात करूं आपको 48 आब का बैंटरी मिल जाता है, प्र आज की बात करूं दिवाली फैस्टीवल में का प्राइज 92,000 के बड़े में मिलता था लेकिन अभी इसका प्राइज जादा हो गया आपको देखने को मैं लेगा 120,000 के बड़े में अभी बात करते हैं नमबर वान की नमबर वान पर मैंने रखी है इसकी डिस्प्ले की बात करूँ बहुत है जन्नत होने वाली है विकाज आपको 4K डिस्प्ले मिल जाती है 50.6 इंच के साथ जो की टॉच सक्रीन है एच्पी पैन के साथ देखने को मिलेगी उसके साथ आप यूज कर सबोगी प्रसेसर की बात करूँ आपको आई 7 देखने को म सब्सक्रीन के साथ देखने को मिल जाएगी तो यहार में सपेसिफिकेशन अभी मैंने आपको तीनो ही लैप्ताप के बता दिए तीनो लैप्तॉप पूरे पूर्फेक्ट है अपनी अपनी जगा ठीक है अगर आपने गिमिंग करने है दो लैप्त बता दिए बहुत सब्सक्राइब करने आप कर सकते हैं अगर आपका बड़े लाग से लेके दो लाग हो जाता है इस प्राइज रेंज में मैं आपको सीधा बोलना जाता हूँ आप जा सकते हैं आप प्रो के और या एप्पल मैक्बूक थर्ड इम्टियों बस आपने इतना द्यान में रखना है कि अपने 16 GB RAM के और मिनिममम जाना ही जाना अगर आपने वीडियो एक्टिंग करनी है फूर के में ट्राइ करना जाते हो तो 16 GB RAM तो मिनिममम होने ही चाहिए तो फे यह मैंने आपको इतने laptop बता दिये I hope कि आपको मेरी वीच्शे लगी अगर आपको मेरी वीच्चे लगी ले ले लेते हो अगर आपके पैसे खराब नहीं होने वाले उसमें भी आप 4K कर सकते हैं आपको 16GB RAM मिल जाते हैं के लिए आपस सभिड़ी एलार अभी मेरी वीडियोपय आपकों सब्सक्राब्स में और अब लिवा झाला आपको दिस्क्रिपिशिन बॉक्स में देखने को मिल जाणकर उसको चाहए हर्व मैहलते नेगे से सब्सक्राइब लकािशंग´ झाल झाल झाल